अब आते हैं हम question no.4 पर exercise 2-3 तो 2x-3 over 2x plus 1 दिया गया यहां पर again यहां पर division में है तो हमने कहा था यहां पर formula apply करेंगे and वो ही करते हैं सबसे पहले let कर लेते हैं y के equal 2-3 over 2x plus 1 अब हमने d by dx दोनों साइट पर लेना है जिब left side पर d by dx लेंगे तो left side पर क्या y तो वो बंज़ेगा dy over dx राइट side पर d by dx लेंगे किसका पूरी उसको bracket के अंदर लिख लेंगे अपने function को and again हमने formula क्या बताया था सबसे पहले numerator जो है denominator जो है वो क्या है 2x plus 1 numerator क्या है 2x minus 3 तो जो denominator में आ है वो पहले लिखेंगे यानि 2x plus 1 फिर d by dx किसका लेंगे numerator का 2x minus 3 फिर minus sign और फिर हम क्या करेंगे जो जिसका पहले ले लिया है d by dx किसका 2x minus 3 वो वैसे का वैसे ही लिख देंगे जो के हमारा numerator है and then denominator का d by dx लिख लेंगे और नीचे के आएगा जो भी हमारा denominator था उसका square यानि 2x plus 1 का square अब तो बहुत easy है 2x plus 1 वैसे का वैसी bracket लिखेंगे जब d by dx लेंगे 2x की तो x तो बन जाएगा 1 2 को हम कुछ करेंगे नहीं तो 2 answer आजएगा उसका और फिर minus 3 का answer 0 आएगा तो वह लिखने की ज़रूरत नहीं है अगर आप ये वीडियो complete देखना चाहते हैं तो अभी Google Play Store पर जाएए और लिखे हिपो ए लर्निंग प्रोग्रेम हमारी आप डाउनलोड कीजिए ना सिर्फ इस सब्जेक्ट की बलके तमाम सब्जेक्ट के लेक्चर कम्प्लीर देखिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए फर्दर अप्रेट्स के लिए